प्रग्या को रिल्स बनाने का बड़ा ही ग्रेज है और वो दिन भर रिल्स बनाती रहती है खाते, पीते, घुमते, फिरते, घर में, और रिल्स बनाने के कारण प्रग्या पूरे कॉलेज में हाइलाइटिड है जहां उसके रिल्स सभी को पसंद आते हैं, वहीं मनिशा चिंता में डूबी रहती है एक रोज जब खाते हुए प्रग्या रिल्स बना रही होती है, तब मनिशा कहती है एक मिनिट पी चैन नहीं है इस लड़की को, यह नहीं कि खाना तो आराम से खाले, लेकिन नहीं आरे थोड़ी दे रिल्स नहीं बनाओगी तो आस्मान नहीं तूट पड़ेगा आरे मम्मी, इसी को तो कहते हैं डिटर्मिनेशन, तुम नहीं समझोगी यह सब भगवान, इस लड़की को सथ बुद्धी दे, जब देखो तब तेढ़ा बाका मू बनाती रहती है मनीशा की बात का प्रग्या पर जड़ा भी असर नहीं होता और वो खाते खाते रिल्स बनाती रहती है दिन बितने लगते हैं और देखते देखते प्रग्या का कॉलेज भी खत्म हो जाता है आई दिन कुई ना कोई मनिशा को प्रग्या की शादी करवाने का सुचाव दे जाता है। सब ठीक ही कहते हैं, प्रग्या की शादी कर देनी चाहिए। अपने घर के काम का आज में व्यस्त हो जाएगी, तो खुदी ये रिल्स और नाज गाना बंद हो जाएगा। मनिशा और प्रग्या की लिए एक अच्छा लड़का ढूनने लगते हैं। और तभी विकी का रिष्टा प्रग्या की लिए आता है, जिसने प्रग्या को उसकी रिल्स देखकर पसंद कर लिया था। अगले दिन विकी अपने माता पिता के साथ प्रग्या की घर पहुच जाता है, और प्रग्या साड़ी पहने हाथों में चाई की ट्रेलिये उनके सामने आती है। जब विकी को पसंद है, तो हमें भी बहुँ पसंद है। बहन जी, आप बारात की तयारी कीजिए। एक बार लड़का लड़की अकेले में बात कर ले तो अच्छा रहेगा। हाँ हाँ क्यों नहीं। मनिशा, विकी को प्रग्या के कमरे में भेजती हैं, जहां प्रग्या पहले से ही रिल्स मना रही होती है। तब ही विकी कहता है। आ गया आपके साजन जी, हमारे साथ ये रिल्स कंप्लेट करती तो और भी अच्छा रहता। अच्छा जी, अब आ ही गया है तो बना ही लेती हो आपके साथ। दोनों मिलकर रिल्स बनाते हैं, जब वी मीट और तुरंत पोस्ट पे कर देते हैं। फिर विकी कहता है, जब आप साड़ी में चाय लेकर आए, तब मुझे लगा कि कहीं मैं घलत घर में तो नहीं आ गया। आप सही है। दोनों की शादी पक्की हो जाती है। और शादी की दिन भी प्रग्या रिल्स बनाने से चुकते नहीं, यहां तक की बाराथ की समय भी नाच्ते हुए रिल्स बनाती है। बहु ये रिल्स के साथ साथ कुछ काम भी कर लिया करो वैसे तुझे और क्या-क्या बनाना आता है ममे जी वैसे तो सब कहते हैं कि मैं सब कुछ अच्छा बनाती हूँ लेकिन मुझे लगता है कि मैं मैंगी अच्छा बना लेती हूँ हाँ, कॉफी भी अच्छा बना लीती हूँ और मु flav तो सबसे अच्छा बना लीती हूँ है, अच्छा, अच्छा सुनीतों अपना माधा पकड़ लेती है और कहती है बहू, कुछ खाना बनाना भी सीख लेती मम्मी जी, मैं लम्मी प्लानिंग कर रही हूँ जल्दी ही मैं इतनी फेमस हो जाऊंगी कि मुझे पैसे मिलने लगेंगी हम दोनों सास बहू राज करेंगी राज ना कर काम करेंगी और लोगों की तर लाइन लगेगी हमसे मिलने के लिए तेरा दिमाग खराब हो गया है क्या बहू? हासी मजाग तक ठीक है लेकिन इस तरह घर नहीं चलते जितना जल्दी हो इस घर के तोर तरीकों को सीख लो प्रग्या मूँ घुमाकर चली जाती है और तुरंट उसी वक्त एक रील बनाती है ये देख सुनीता का गुस्सा साथ व्यासमान पर चला जाता है और विकी की घर आती ही सुनीता उसे सब कुछ बताती है विकी भी अब प्रग्या की इन हरकतों से परिशान हो जाता है तुम टेंशन मतलो ममा मैं देख लूँगा विकी कमरे में जाता है तो देखता है कि प्रग्या रील्स बना रही है विकी बड़े ही प्यार से प्रग्या से कहता है प्रग्या, इन सब के लिए मैं तुम्हें मना नहीं कर रहा हूँ लेकिन फिर भी हर वक्त तो ये अच्छा नहीं लगता ना समझने की कोशिश करो, मुझे भी तुम्हारा थोड़ा वक्त चाहिए मैं जब आफिस से आता हूँ, तुम मुझे समय देने की जगा इसी में लगी रहते है तुम ज्यादा ही सूच रहे हो, तुम भी मेरे साथ रिल्स बनाओ ना, तुम्हें भी बहुत अच्छा लगेगा तुम्हें इज़द से कोई बाद समझ में नहीं आती क्या दिमाग खराब हो गया है तुम्हारा इस चकाचौन से अगर तुमने अपना रवया नहीं बदला, तो मैं तुमसे दूर चला जाओंगा तुम्हें रिष्टा लेकर आये थे, मुझे लड़कों की कमी नहीं थी, और ना आज है विकी दर्वाजा पटक कर चला जाता है, धीरे धीरे विकी प्रग्या से दूर होता जाता है एक रोज मनीशा प्रग्या के सिसुराल उससे मिलने जाती है, तब सुनीदा उससे कहती है बेहन जी, अब आई है तो कुछ दिन यहां रह कर जाईएगा, आप ही का घर है अहाँ ममी, बहुत दिन हो गए तुम्हारे साथ एक भी रिलनी बनाई मैंने प्रग्या तुरंट अपने फोन में रिल्स आन कले ये सब मुझ से नहीं होता, तेरा ये भूत अभी तक नहीं उत्रा क्या पहन जी, आप कुछ कहती नहीं क्या इसे जब आप ही कुछ नहीं कर पाई, तो मैं कर ही क्या सकती हूँ सास तो वैसी ही बदनाम है शाम को घर की लाइट चली जाती है और मनिशा प्रग्या से कहती है मेरे घुटनों में बहुत दर्द हो रहा है, तु लाइट का कुछ इंतिसाम करना बेटा अच्छा केंडल जला देती हूं ममा प्रग्या गाते हुए केंडल जलाती है और खिड़की के परदे के पास रख देती है मनिशा जिसे बहुत दर्द हो रहा है, वो सो जाती है और प्रग्या हमेशा के तरह अपने रिल्स में लग जाती है उधर केंडल की वज़े से पर्दा आग पकड़ लेता है और मनिशा के कमरे में आग लगचा रही है सभी भागते हैं और विकी कमरे की आग बुझाने में लगचाता है लेकिन तब तक मनिशा आधी जल चुकी थी मनिशा की हालत देख प्रगया रोने लगती है विकी मनिशा को तुरंथ हॉस्पिटल ली जाता है और उसे एडमिट कराता है विकी प्रग्या से कहता है देख लिया ना तुम्हारे इस नाज गाने की वज़ा से आज तुम्हारी मा की जान जाते जाते रहे गए अब पता नहीं तुम और क्या चाती हो उतर डॉक्टर कहते हैं इनके हालत बहुत नासुक है आदे से ज्यादा चल चुकी है प्रग्यारोती हुई मंदिर में जाती है और भगवान के आगे जाकर कहती है भगवान मेरी मा को चीक कर दो मैं कसम खाती हूँ हाथ से ये रिल्स बनाना छोड़ दूँगी पस मुझे मेरी मावा बस बिल जाए दो दिन बीच जाते हैं और मनिशा खत्रे से बाहर आ जाती है पेशन्ट अब ठीक है आप लोग उन से मिछ सकते हो सब कोई मनिशा से मिलता है और प्रग्या सबकी सामने अपना फोन तोड़ देती है मुझे माफ करतू ममा मैंने तुम लोगों की बातों को नजर अंदास किया बिठा कोई भी चीज जरूरत से ज्यादा खराब है मैंने तुम्हें रिल्स बनाने से कभी मना नहीं किया प्रग्या उस दिन से रिल्स बनाना छोड़ देती है और पूरी तरह से अपने घर में लग जाती है झाहिए मैंने और हम चाहिए जर्ग्यङंट है अ झाल झाल